गुड मॉर्निंग एवरीवन आज मैं आपको कक्षा आठ के लिए प्रस्तावित पुस्तक वसंत की पहले का पहला पाठ, ध्वनि, एक जो एक कविता है, पढ़ाने जा रही हूँ। इसके कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। इनके काव्यों में तत्सम शब्दों का अत्यधिक समावेश है, अर्थात संस्कृत के महाज्ञानी के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। आइए इनकी लिखी हुई कविता ध्वनि पढ़ते हैं। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है। मेरे मन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। इस कविता में कवि कहना चाहते हैं, अपने सकारात्मक पक्ष को रखते हैं, कवि कहना चाहते हैं कि मेरा अंत अभी नहीं आया है। अर्थात जीवन अभी बाकी है और मेरे जीवन में तो अभी मृदुल वसंत यानी कोमल वसंत अपनी यौवनावस्था के रूप में आया है, अभी कैसे मेरा अंत होगा? अर्थात जीवन के सकारात्मक पक्ष को, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को दिखाते हुए कवि कहते हैं कि हम जीवित हैं, जीना है, अच्छाई के मार्ग पे चलना है और परेशानियों से घबराना नहीं, आगे निकलना है। हरे हरे ये पात, डालियाँ, कलियाँ, कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर जगह एक प्रत्युष मनोहर। हरे हरे ये पात, अर्थात जब वसंत आता है सर्वत्र हरियाली छा जाती है। क्या कलियाँ, क्या डालियाँ, सब खेल उठते हैं। जी कह, कवि कहते हैं उनके जीवन में भी ऐसा ही वसंत आया है जहाँ सब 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 कुछ हरा, सुखद, सुंदर, मनोहर हो गया है। कहते हैं मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर जगह एक प्रत्युष मनोहर। अर्थात अपने हाथों के स्पर्श से उन कलियों पर फेरूँगा सूर्य की किरणों के साथ और एक सुबह, एक नई सुबह लेकर आऊँगा। यहाँ पर कलियों का अर्थ उन लोगों से है जो परेशानियों में घिरे हुए हैं, जो परेशान हैं, जो अपनी परेशानी, अपने दुख को बताने में असमर्थ है। कहते हैं उनके जीवन में भी एक नई अपने सुखद परिणाम से, अपने सुखद कार्यों से, अपने सुखद विवेचना के साथ उस, उसको एक नई दिशा देंगे, एक नया आह्वान करेंगे और एक सुंदर सुबह उनके लिए लेकर आएँगे। पुष्प पुष्प से तंद्रालस, पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत शहर सींच दूँगा मैं। अर्थात कहते हैं हर फूलों से उनकी तंद्रा यानी नींद और आलस्य खींच लूँगा मैं, यानी यहाँ पर फूल का अर्थ मनुष्यों से है। वैसे मनुष्य जो आलस्य से सराबोर हैं, जो नींद में अलसाए हुए हैं, जिन्हें जीवन के प्रति निराशा हो चुकी है, उनसे वो खींच लूँगा मैं और अपने जीवन का अमृत, अपने जीवन के का जो सुखद स्वरूप है, अपने जीवन का जो सुखद कार्य है वो दे करके, वो उत्साह दे के, वो उमंग, वो दे करके उन्हें एक नया नवजीवन देने दूँगा मैं। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। कहते हैं, इतनी सब, इतना सब होने के बाद मैं उनको वो दिखा दूँगा कि अनंत है हमारा जहाँ जहाँ तक हम चलना चाहें, जहाँ तक हम बढ़ना चाहें, जहाँ तक हम सफलता प्राप्त करना चाहें, कोई भी रोधा, कोई भी बाधा, कोई भी रोधक हमें रोक नहीं सकता। अर्थात अंत अभी नहीं होगा। कवि प्रकृति के माध्यम से जीवन में आने वाले परेशानियों को दूर करते हुए जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं और बताते हैं, यही जीवन है, चलते रहना।